Moving forward students, हम डिस्कस करते हैं एक और separation technique, that is crystallization. Students, ये एक तरह से प्योरिफिकेशन टेक्निक भी है। इसको डिफाइन कर लेते हैं पहले। The removal of a solid from solution by increasing its concentration above the saturation point is called as crystallization. Students, इसकी हम आप सबसे पहले डिस्कस करते हैं एक रूटीन लाइफ एग्जांपल। स्टूडेंट्स, आप क्या करते हैं कि आप सैचुरेटेड सोल्यूशन बनाते हैं। सैचुरेटेड सोल्यूशन का क्या मतलब है कि the solution which dissolve solute up to a specific point at even higher temperature is called as saturated solution. यानी कि स्टूडेंट्स, आपने क्या करना है कि शुगर सोल्यूशन बनाना है। आप क्या कर रहे हैं कि आपके पास शुगर है, आप उसको वाटर के अंदर डिसॉल्व करें और करते चले जा रहे हैं, करते चले जा रहे हैं अनटिल के वो डिसॉल्व नहीं होती, अनडिसॉल्व रह जाती है। अब स्टूडेंट्स, आपके पास कुछ शुगर है, एक पॉइंट आएगा ऐसा कि वो अनडिजॉल्व रह जाएगी, एट द बॉटम बैठ जाएगी। स्टूडेंट्स, आप क्या करेंगे कि आप थोड़ा टेम्परेचर बढ़ा देंगे सोल्यूशन का, यानी कि आप क्या करेंगे उसको फ्लेम के ऊपर रख देंगे बीकर को, और एज अ रिजल्ट स्टूडेंट्स क्या होगा कि आपका जो शुगर है वो डिजॉल्व हो जाएगी। आप फिर थोड़ी और डाल देंगे, उसको और डिजॉल्व कर लेंगे, यानी कि आपने बना लेना एक सैचुरेटेड सोल्यूशन। अब स्टूडेंट्स, आप क्या करते हैं, इस सोल्यूशन को करते हैं कूल डाउन। इस सोल्यूशन को स्टूडेंट्स जब आप कूल डाउन करेंगे, आप जब लोअर टेम्परेचर्स पे लेके आएंगे या रेफ्रिजरेट कर लेंगे, तो स्टूडेंट्स एक पॉइंट ऐसा आएगा कि आप देखेंगे कि आपके पास बॉटम पे शुगर बैठी हुई है, यानी कि स्टूडेंट्स आप ये कह सकते हैं कि आपके पास शुगर क्रिस्टल्स बने होंगे। तो स्टूडेंट्स आप क्या करेंगे कि देन आप उन क्रिस्टल्स को सेपरेट आउट करेंगे from that of the solution, और स्टूडेंट्स आप क्या करेंगे, ये प्रोसेस आपका होगा crystallization. उसके बाद स्टूडेंट्स आप क्या कर रहे होंगे कि आप पूरे प्रोसेस के दौरान क्या करेंगे कि उस सोल्यूशन में से वो क्रिस्टल्स सेपरेट आउट कर रहे होंगे when it comes to a chemical compound. Students आप देख सकते हैं कि आपके सामने कैसे ग्रोथ हो रही है of the crystals of copper sulphate. Students आप एक बात यहाँ याद रखेंगे कि आपके पास जितनी भी क्रिस्टल ग्रोथ होती है इन केस ऑफ ऑर्गेनिक, आपके पास जितने भी ऑर्गेनिक कंपाउंड्स आते हैं या स्टूडेंट्स आपके पास जैसे कॉपर सल्फेट आ गया, वो एट इट्स सैचुरेशन पॉइंट आता है, यानी कि आप क्या करते हैं कि आप सोल्यूट डालते चले जाते हैं in that of a particular solvent, और एज अ रिजल्ट स्टूडेंट्स क्या होता है कि आपके पास above the saturated solution students क्या होता है आपके पास कि क्रिस्टल्स बनना स्टार्ट हो जाते हैं। एंड देन स्टूडेंट्स आप क्या करते हैं कि उनको सेपरेट आउट करते हैं और उसके डिफरेंट तरीके होते हैं जिनको हम आगे डिस्कस करेंगे। सबसे पहले स्टूडेंट्स हम डिस्कस करते हैं थॉरली हमारे पास crystallization प्रोसेस बेसिकली होता क्या है। स्टूडेंट्स आपके पास सबसे पहली तो ये बात होगी कि जो crystallization का पूरा प्रोसेस है वो एक तरह से प्योरिफिकेशन टेक्निक भी है, यानी कि आपने जब किसी भी सोल्यूशन में से अपनी रिक्वायर्ड प्रोडक्ट निकालनी हो और उसको सेपरेट आउट करना हो तब भी आप crystallization का प्रोसेस करते हैं। स्टूडेंट्स सबसे पहले क्या करते हैं आप, सबसे पहले आप करते हैं चॉइस ऑफ अ सॉल्वेंट, यानी कि स्टूडेंट्स आप एक पर्टिकुलर सॉल्वेंट सेलेक्ट करते हैं जिसके अंदर आपने अपने सॉल्यूट को डिसॉल्व करना है, और एज अ रिजल्ट स्टूडेंट्स आपने क्या करना है एज ए रिजल्ट आपने उसको सेपरेट आउट करना है, यानी कि उसका सैचुरेटेड सोल्यूशन बनना है स्टूडेंट्स। फिर आपके पास क्रिस्टल ग्रोथ होगी एंड देन फिर स्टूडेंट्स आपको मैं ओवरव्यू दे देती हूँ कि आप क्या कर रहे हैं, सैचुरेटेड सोल्यूशन बना रहे हैं चॉइस ऑफ अ सॉल्वेंट के बाद। देन स्टूडेंट्स आप filteration कर रहे हैं, देन स्टूडेंट्स आप क्या कर रहे हैं, कूलिंग कर रहे हैं। स्टूडेंट्स जब भी आप सैचुरेटेड सोल्यूशन बनाएंगे तो आप उसको हीट करके बनाएंगे, यानी कि आपने ज़्यादा से ज़्यादा सोल्यूट डिजॉल्व करना है। देन स्टूडेंट्स आप उसको क्या करते हैं, उसको फिल्टर कर लेते हैं ताकि कोई इनसोल्यूबल इम्प्योरिटी रह गई है तो वो रिमूव हो जाए। देन आप कूल करते हैं, देन आप क्रिस्टल्स कलेक्ट करते हैं, ड्राइंग होती है और डीकलराइजेशन होती है। तो ये तो स्टूडेंट्स मैंने आपको दे दिया ओवरव्यू। सबसे पहले स्टूडेंट्स हम डिस्कस कर लेते हैं कि आप सॉल्वेंट को किस बेसिस पे सिलेक्ट करते हैं। स्टूडेंट्स ज़्यादातर हम जो सॉल्वेंट इस्तेमाल कर रहे होते हैं वो आपके पास ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स होते हैं, जिनमें आपके पास आ जाता है एसीटोन, क्लोरोफॉर्म, कार्बन टेट्राक्लोराइड और स्टूडेंट्स आपके पास इथेनॉल आ जाती है, वाटर को भी यूज़ कर सकते हैं, रेक्टिफाइड स्पिरिट को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन स्टूडेंट्स आपके पास कुछ कंडीशंस हैं, यानी कि एक आइडियल सॉल्वेंट वो होता है जिसकी फॉलोइंग प्रॉपर्टीज़ हो, जिनको हम वन बाय वन डिस्कस करते हैं। सबसे पहले स्टूडेंट्स जो आपका जो सॉल्वेंट होना चाहिए उसकी सोल्यूट के लिए बहुत ज़्यादा एफिनिटी होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा एफिनिटी होनी चाहिए, यानी कि वो उसकी ज़्यादा क्वांटिटी को बहुत अच्छे तरीके से आपस में डिजॉल्व कर सके। बिल्कुल वैसे ही स्टूडेंट जैसे हमने बात की थी वाटर की और शुगर की। एक बात आप और याद रखेंगे स्टूडेंट्स, जब आप एक्सपेरिमेंट कर रहे होते हैं, बीइंग अ केमिस्ट स्टूडेंट्स आप क्या करते हैं, मुख्तलिफ सॉल्वेंट्स को आप हिट एंड ट्रायल बेसिस पे चेक करते हैं कि किस सोल्यूट के साथ ज़्यादा अच्छी crystallization दे रहा है, ज़्यादा अच्छी यील्ड दे रहा है। यील्ड स्टूडेंट्स आपके पास क्या है, आपने पहले भी डिस्कस किया स्टूडेंट्स, जो आपके पास प्रोडक्ट है, यानी कि जो आपके पास सॉल्वेंट ज़्यादा अच्छी यील्ड देगा वो उतना ज़्यादा आइडियल होगा आपके लिए। अब स्टूडेंट्स उसकी प्रॉपर्टीज़ कैसी होनी चाहिए, ये तो ज़्यादा अमाउंट ऑफ सब्सटेंस डिजॉल्व कर सके अपने अंदर, केमिकली रिएक्ट ना करें। उसके अलावा स्टूडेंट्स ना ही वो इम्प्योरिटीज़ को डिजॉल्व कर पाए और ना ही स्टूडेंट्स आपके पास इम्प्योरिटीज़ crystallization के अलोंग क्रिस्टलाइज हो जाएं, यानी कि आपने ये देखना है अच्छी तरह से कि कहीं इम्प्योरिटीज़ उसके अंदर डिजॉल्व तो नहीं होंगी। दूसरी बात आप ये ध्यान में रखेंगे कि क्रिस्टल्स के साथ ही तो क्रिस्टल्स उसके नहीं बन जाएंगे, यानी कि इम्प्योरिटीज़ के क्रिस्टल्स तो नहीं बन जाएंगे। उसके अलावा स्टूडेंट्स आप ये भी देखेंगे कि आपके पास जो क्रिस्टल्स बनने चाहिए एक आइडियल सॉल्वेंट के अंदर वो अच्छे बने आफ्टर कूलिंग। ये ना हो कि स्टूडेंट्स आपके पास जो क्रिस्टल्स हैं वो अच्छे ना बन रहे हों। वो कैसे होते हैं वो भी हम डिस्कस करेंगे। इनएक्सपेंसिव होना चाहिए, यानी कि आपके पास इकोनॉमिकल होना चाहिए, सेफ टू यूज़ होना चाहिए, उसके अलावा इजीली रिमूवेबल होना चाहिए। स्टूडेंट्स यहाँ पे हम एक बात और याद रखेंगे, क्योंकि हम ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स के अंदर डील कर रहे होते हैं, बहुत ज़्यादा crystallization के प्रोसेस की जब हम बात करते हैं तो हम बहुत ज़्यादा ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स के साथ डील कर रहे होते हैं। स्टूडेंट्स याद रखिएगा कि ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स एक्सट्रीमली इन्फ्लेमेबल होते हैं, यानी कि स्टूडेंट्स ये हीट कैच करते हैं, तो आप इनको कभी भी डायरेक्टली हीट नहीं करते, आप सैंड बाथ या वाटर बाथ इस्तेमाल करते हैं इनको हीट करने के लिए, या स्टूडेंट्स आप इनको वेपराइज करने के लिए यूज़ कर रहे होते हैं। उसके अलावा स्टूडेंट्स आप जो आप यूज़ कर रहे होते हैं ज़्यादातर सॉल्वेंट वो वॉलेटाइल होता है और थर्मली अनस्टेबल होता है। वॉलेटाइल क्यों स्टूडेंट्स, उसको हम आगे डिस्कस करेंगे। सबसे पहले स्टूडेंट्स आप क्या करेंगे, चॉइस ऑफ द सॉल्वेंट होने के बाद जब आपने एक प्रॉपर अप्रोप्रिएट सॉल्वेंट आपने सेलेक्ट कर लिया है, उसके बाद स्टूडेंट्स आप क्या करेंगे, सैचुरेटेड सोल्यूशन बनाएंगे। जैसे कि स्टूडेंट्स अगर आपने कॉपर सल्फेट का सोल्यूशन बनाना है तो आप वो वाटर के अंदर बना रहे होंगे, आपने स्टूडेंट्स उसका सैचुरेटेड सोल्यूशन बना लेना है, बिल्कुल वैसे ही जैसे हमने डिस्कस किया, यानी कि हाई टेम्परेचर करके भी उसके अंदर सोल्यूट डिजॉल्व हो रहा हो। उसके अलावा स्टूडेंट्स जब आपके पास हॉट सैचुरेटेड सोल्यूशन बन जाएगा तो उसको हमने क्या करना है, फ़िल्टर कर लेना है। स्टूडेंट्स याद रखिएगा कि आपने हमेशा सोल्यूशन को उसकी हॉट सैचुरेटेड सोल्यूशन फॉर्म में ही फ़िल्टर करना है। अब स्टूडेंट्स उससे होता ये कि जैसे जैसे आपके पास कूलिंग होनी स्टार्ट होती है आपके पास क्रिस्टल्स बनने स्टार्ट होते हैं। तो सबसे अच्छा स्टूडेंट्स इसका तरीका ये है कि आपने हॉट सैचुरेटेड सोल्यूशन को फिल्टर कर लिया ताकि आपके पास क्रिस्टल्स पहले ही ना बन जाएँ। ये ना हो कि आप फिल्टर कर रहे हो और टेम्परेचर डिक्रीज़ हो जाए, कूल डाउन हो जाए आप और क्रिस्टल्स बनने लग जाएँ filteration प्रोसेस के अंदर ही, फनल के अंदर ही। उसके अलावा स्टूडेंट्स आप क्या करते हैं, filteration के बाद जैसे कि आप देख सकते हैं, आप ज़्यादातर स्टूडेंट्स मेक श्योर करते हैं कि आप फ्लूटेड फिल्टर पेपर इस्तेमाल कर रहे हो, यानी कि आपने वो वाला फिल्टर पेपर इस्तेमाल करना है जिसके अंदर जिग जैग कन्फर्मेशन हो, जिसकी 16 साइड्स हो, 16 ट्राइंगल्स बन रहे हैं। देन स्टूडेंट्स आप क्या करते हैं, कूलिंग करते हैं। कूलिंग जो है वो कैसे इफेक्टिव हो सकती है स्टूडेंट्स, आप क्या करते हैं कि मॉडरेट कूलिंग करते हैं। अगर आप स्टूडेंट्स स्लो कूलिंग करेंगे, यानी कि आप हाई टेम्परेचर्स पे कूल डाउन करेंगे, स्लोली कूल करेंगे, तो आपके पास जो क्रिस्टल्स हैं वो ज़्यादा बिगर साइज़ के बन जाएंगे। अगर आप बहुत जल्दी कूल करेंगे, आप बहुत ज़्यादा टेम्परेचर जल्दी आप डिक्रीज़ करके उनको कूल करने की कोशिश करेंगे, तो आपके पास जो क्रिस्टल्स हैं वो बहुत ज़्यादा स्मॉल साइज बनेंगे। यानी कि आपने ध्यान रखना है कि आपके पास जो कूलिंग हो वो मॉडरेट हो। उसके अलावा स्टूडेंट्स आप क्या करते हैं कि क्रिस्टल्स को कलेक्ट करते हैं। अब स्टूडेंट्स आपने क्रिस्टल्स की कलेक्टिंग किस तरह से करनी है कि आपके पास फिल्टर पेपर पे क्रिस्टल्स आ गए, आप क्या करेंगे स्टूडेंट्स, उसकी आप मेक श्योर करेंगे कि आप वैक्यूम यूज़ कर रहे हैं, गू क्रूसिबल अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो आप वैक्यूम सक्शन पंप इस्तेमाल करेंगे ताकि आपके पास स्मूथ फ्लो हो, आपके पास होल सैचुरेटेड सोल्यूशन का, और आपके पास जो फ्लो है वो ब्रेक ना हो रहा हो। उसके अलावा स्टूडेंट्स आप ये कर सकते हैं कि आपने मेक श्योर करनी है कि अच्छी तरीके से आपका मदर लिक्वायर वो पास आउट हो चुका है। मदर लिक्वायर स्टूडेंट्स आपके पास वो आपके पास सोल्यूशन होता है जो आपके पास पास आउट होता है फ्रॉम दैट ऑफ क्रिस्टल्स। अब स्टूडेंट्स याद रखिएगा कि आपका जो मदर लिक्वायर होता है उसके अंदर ये कैपेबिलिटी होती है कि अगर आप उसको दोबारा हीट करें, यानी कि उस लिक्विड को जो कि क्रिस्टल्स में से पास हुआ, यानी कि जो हमारे पास फिल्ट्रेट है, यानी कि स्टूडेंट्स आप उसको दोबारा हीट करेंगे तो वो दोबारा क्रिस्टल्स भी डेवलप कर सकता है। यानी कि स्टूडेंट्स आप इस प्रोसेस को स्टूडेंट्स आप बार बार कंडक्ट करते रहते हैं ताकि आपके पास ज़्यादा से ज़्यादा यील्ड आए, क्योंकि आप अपनी प्रोडक्ट को ज़ाया नहीं होने देते। उसके अलावा स्टूडेंट्स आप क्या करते हैं, आप क्या करते हैं कि आपके पास फनल है ये, और स्टूडेंट्स आपने यहाँ पे फिल्टर पेपर एडजस्ट किया हुआ है। अब स्टूडेंट्स यहाँ पे आपके पास क्रिस्टल्स आ गए तो आप क्या करते हैं, कॉर्क के थ्रू, कॉर्क की मदद से स्टूडेंट्स आप क्या कर सकते हैं कि आप क्रिस्टल्स को प्रेस कर सकते हैं। एज अ रिजल्ट स्टूडेंट्स उन पे प्रेशर आएगा तो क्या होगा कि जो एक्सेस लिक्विड है या जो मदर लिक्वायर है वो भी उसके अंदर से पास हो जाएगा, यानी कि आपके पास कोई ऐसी पॉसिबिलिटी नहीं रहेगी कि आपके पास जो लिक्विड है वो क्रिस्टल्स के अंदर है। इस तरह से स्टूडेंट्स ये होगा आपके पास कि आपके पास ड्राइंग जो है क्रिस्टलाइज सब्सटेंस की वो बहुत ज़्यादा ईजी हो जाएगी। अब स्टूडेंट्स कलेक्शन के बाद आप क्या करते हैं, ड्राइंग करते हैं। अब स्टूडेंट्स जब आपने ड्राइंग करनी है क्रिस्टल्स की तो आप तीन तरह से कर सकते हैं। या तो स्टूडेंट्स आप ये कर सकते हैं कि आप फिल्टर पेपर लें और मुख्तलिफ फिल्टर पेपर्स चेंज करते जाएं, फिल्टर पेपर्स को फोल्ड करते जाएं और उनको थोड़ी देर के लिए रखते हैं, यानी कि you allow them to absorb the moisture, यानी कि वो वाटर या जो भी सॉल्वेंट है उसको एब्जॉर्ब कर लें। इस तरह भी आप ड्राई कर सकते हैं, यानी कि मुख्तलिफ फिल्टर पेपर्स इस्तेमाल कर सकते हैं, उनको प्रेस कर सकते हैं between the folds of the filter paper. एक तो स्टूडेंट्स आपके पास ये मेथड हो गया। दूसरा मेथड स्टूडेंट्स आपके पास ये होता है कि आप ओवन ड्राई कर लें अपने क्रिस्टल्स को। ओवन ड्राई अगर आप करेंगे तो स्टूडेंट्स आप याद रखेंगे कि आप एटलीस्ट हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे कर रहे होंगे, यानी कि स्टूडेंट्स जब आपने टेम्परेचर इंक्रीज करने की बात करनी है तो आप एक बात का ध्यान रखेंगे कि आपका जो सोल्यूट है जिसके साथ आप डील कर रहे हैं या जो आपकी प्रोडक्ट है जिसके साथ आप डील कर रहे हैं उसका मेल्टिंग या बॉइलिंग पॉइंट ना हो, या स्टूडेंट्स वो उसकी जो है आपके पास वो जो क्रूड प्रोडक्ट है उसके अंदर इम्प्योरिटी ना चली जाए इतने हाई टेम्परेचर पे हीट करने से। उसके अलावा स्टूडेंट जो आपके पास थर्ड मोस्ट इफेक्टिव वे है क्रिस्टल्स को ड्राई करने की वो है आपके पास कि आप उसको वैक्यूम डेसिकेटर के अंदर रखते हैं। अब स्टूडेंट्स जो वैक्यूम डेसिकेटर है आप उसको अपने सामने देख सकते हैं। स्टूडेंट्स आप क्या करते हैं कि अपने जो क्रिस्टल्स हैं उसको वैक्यूम डेसिकेटर के अंदर प्लेस कर देते हैं और स्टूडेंट्स आप क्या करते हैं कि आप डीहाइड्रेटिंग एजेंट्स यूज़ करते हैं। अब स्टूडेंट्स वो जो आपके पास एजेंट्स हैं वो क्या करते हैं कि वो मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर लेते हैं। अब स्टूडेंट्स जो आपके सामने वैक्यूम डेसिकेटर है इसमें क्या होता है कि एक पोर्शन होता है उसके अंदर आपने क्रिस्टल्स रख दिए हैं और स्टूडेंट्स आपके पास एक बीकर होता है जिसके अंदर आपके पास या तो कैल्शियम क्लोराइड प्रेजेंट होता है या आपके पास फास्फोरस पेंटाऑक्साइड प्रेजेंट होता है या स्टूडेंट्स आपके पास सिलिका जेल प्रेजेंट होती है। अब स्टूडेंट्स वो क्या करते हैं कि वो मॉइस्चर एब्जॉर्ब करते हैं। आप उसको ऊपर से क्लोज कर लेते हैं, जैसे कि स्टूडेंट्स आपके सामने क्लोज्ड है वैक्यूम डेसिकेटर। अब स्टूडेंट्स क्या होता है कि इसमें वैक्यूम क्रिएटेड होता है और आपके जो क्रिस्टल्स हैं उनमें से स्टूडेंट्स मॉइस्चर जो होता है वो ये एब्जॉर्ब कर रही होती हैं, यानी कि calcium chloride, phosphorus pentaoxide and silica gel, क्योंकि उनके अंदर कैपेबिलिटी होती है, क्योंकि वो डिहाइड्रेटिंग एजेंट्स होते हैं बहुत इफेक्टिव, तो उनके अंदर ये कैपेबिलिटी होती है कि वो अपने एनवायरनमेंट में से मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर सकें। तो स्टूडेंट्स सबसे इफेक्टिव मेथड आपके पास वैक्यूम डेसिकेटर का है, क्योंकि स्टूडेंट्स इस मेथड के थ्रू कोई भी इम्प्योरिटी ऐड नहीं हो रही होती आपके क्रिस्टल्स के अंदर, क्योंकि स्टूडेंट्स बाय एंड लार्ज आपके पास जो Crystallization का प्रोसेस है ये एक प्योरिफिकेशन टेक्निक भी है सेपरेशन टेक्निक के अलावा, यानी कि आपने मेक श्योर करना है कि जो आपकी प्रोडक्ट है वो प्योर है। Then students at the end आप क्या करते हैं कि आप डीकलराइजेशन करते हैं अनडिजायरेबल कलर्स की। जैसे कि स्टूडेंट्स अगर आपने कॉपर सल्फेट के क्रिस्टल्स बनाए हैं उसके अंदर स्टूडेंट्स आपके पास रेड कलर आ गया, हालांकि आपको पता है कि कॉपर सल्फेट क्रिस्टल्स का ब्लू कलर होता है, तो आप क्या करेंगे स्टूडेंट्स, आप उसका जो सॉल्वेंट है जिसके अंदर से आपने उसकी सेपरेशन की, आप क्या करेंगे उसको दोबारा उसी सॉल्वेंट के अंदर डिजॉल्व करेंगे उस सॉल्वेंट के अंदर डिजॉल्व करने के बाद आप क्या करेंगे, उसके अंदर थोड़ी सी एनिमल चारकोल डाल देंगे। अब स्टूडेंट्स जो आपके पास एनिमल चारकोल है उसके अंदर ये कैपेबिलिटी होती है कि वो अनडिजायरेबल कलर्स जो है वो अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेता है। देन स्टूडेंट्स आप वही प्रोसेस दोबारा रिपीट करेंगे, यानी कि आप दोबारा से उस सोल्यूशन को crystallization के प्रोसेस से गुजारेंगे। आप पहले उसका सोल्यूशन बनाएंगे हॉट सैचुरेटेड, देन स्टूडेंट्स आपके पास क्या होगा कि जो आपका जो सोल्यूशन वो डीकलराइज हो जाएगा, यानी कि एनिमल चारकोल सारा जो एक्सेस कलर है, अनडिजायरेबल कलर है, वो एब्जॉर्ब कर लेगा। देन स्टूडेंट्स आप दोबारा उसको फिल्टर आउट कर रहे होंगे, filteration कर रहे होंगे। filteration के बाद स्टूडेंट्स आप दोबारा उसकी क्रिस्टल फॉर्मेशन देख रहे होंगे और फिर वही process from the preparation of saturated solution, filtration, cooling, collection, वो दोबारा रिपीट करेंगे। सब प्रोसेसेस आप क्यों करेंगे? जस्ट टू मेक श्योर कि जो आपके पास प्रोडक्ट आ रही है वो एकदम प्योर आ रही है। ये तो हो गया स्टूडेंट्स आपके पास crystallization का प्रोसेस। हमने थ्रू आउट थॉरली डिस्कस किया कि crystallization हम क्यों करते हैं, ये सेपरेशन टेक्निक है, हम सॉल्वेंट्स में कैसे करते हैं, चॉइस ऑफ सॉल्वेंट्स की बात की स्टूडेंट्स, हमने वन बाय वन प्रोसेसेस को थॉरली डिस्कस किया। नेक्स्ट स्टूडेंट्स हम डिस्कस करते हैं sublimation को। Thank you.